तो हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो मैं चैनल थ्रिल फैक्ट्स तो दोस्तों आज हम जानेंगे टॉप 5 मोश्ट एक्सपेंसिव बाइक्स इन दा वर्ल्ड यानि दुनिया की सबसे जादा महगी बाइकों के बारे में तो चलते हैं इस सुछाने सफर में नताशा दीदी के साथ ओ आप सोच रहोंगे मैंने इनकी क्लिप क्यों ली वो इसलिए क्योंकि ये बहुत अच्छी बाइक चला रही थी तो चलिए बिना वक्त का वाइक शुरू करते हैं इस वीडियो गो दोस्तों अब जो बाइक आप देख रहे हैं इस बाइक का नाम है दी हारली डैविडसन कॉस्मिक इस्टार्जिप दोस्तों मैं आपको बता दूं ये दुनिया की पांचवे नमबर पर तब से महगी बाइक है और इस बाइक की वर्थ है लगबग डॉलर 1.5 मिलियन और आपको इसके बारे में कुछ बाति बतादूं ये जो बाइक है ये एक परसन थे जैक ार्म्स पहले माथ ईसके कारण ये बाइक इतनी जदा फेमस हो पाई और दोस्तों इस बाइक को मिलियन डॉलर हारली देविडिसन या फिर जैक आर्म श्ट्रॉंक्स बाइक भी कहते हैं जब शुरुवात में मार्केड में आई थी तो इसका प्राइस डॉलर 15 मिलियन से 30 मिलियन के बीस थी और दोस्तों ये बाइक अक्टूबर 2010 म मार्केड में लाए गई थी और जिस लोकेशन में ये इंट्रोडीच हुए थी वो लोकेशन थी बार्टेल्स इन मेरीना डैलरे कैलिफोर्निया और इस बाइक की सबसे खास बात यही है कि इसका जो पेंट करने का अंदाज है वह बहुत ही ज़्यादा सुन्दर है नमबर दोस्तो अब यह जो बाइक आप देख रहे हैं यह दुनिया के महांगी बाइकों में चौत है नमबर पे इस बाइक का नाम है BMS Nameses और अगर हम इस बाइक की वर्थ के बात करे तो इसकी वर्थ है लगबग डॉलर 3 मिलियन और अगर हम इसकी इंडियन प्राइस के बात करे जो रैट्स होल शो हुआ था उसका टॉप प्राइजिक कश्टम इस्टार्या ने एक नॉर्मल मोटर साइकल जो की यही BMS Nameses थी उसने जीता था जिसकी वज़े से बाइक काफी फेमस हो गई थी और इस बाइक वनाने वाली कंपनी का नाम है ब्रावर्वर्ड मोटर स्पो पस्टान जीता था अब थ्री दोस्तों अब जो वाइक आपको स्कृम पर दिख रहे हैं इस बाइक का नाम है प्रम कि एच्वान एस्पेरिट और दोस्तों अगर हम किस बाइक की वर्त के बात के रहें तो इस बाइक का प्राइस है लगभग डॉलर 3.6 मिलिया और अगर र और यह बाइक 2011 में इंट्रोडियूशन दोजर ग्यारा में आए थी और यह स्पोर्ट केटेगरी की बाइक है जिसको 5 में से 3 रेटिंग मिले है इसमें V44 इंजन का इस्तमाल किया गया है और इसकी स्पीड के बारे में बात करूं तो इसकी स्पीड हलगबक 370.1 किलो मीटर प पूरा का पूरा तो वजन है वो है 120.2 यानि 120.2 किलोग्राम और इस बाइक का लुक भी देखने में काफी ज़्यादा अच्छा लगता है दोस्तो अब जो बाइक आप देख रहे हैं इस दुनिया की महंगी बाइकों में नमबर टू में आती है इस बाइक का नाम है 1949 A.J.A. Sport की पाइन अगर हम इसकी वर्थ की बात करें तो इसकी वर्थ है डॉलर 7 मिलियन और इसका इंडियन प्राइस है लगबक 51 करोड रुपी दोस्तो ये जो बाइक है ये एक ब्रेटिस रेसिंग मोटरसाइकल है जिसको AMC यानि Associated Motorcycles Company ने डिजाइन किया था दोस्तो ये बाइक 1945 में horizontal engine के साथ आय थी जिसका model नमबर था E90S पर कुछ समय बाद इसका E95 model नमबर का एक inclined engine भी डिजाइन हुआ और आपको बता दूँ कि इसका engine है वो लगबक 500cc का है दोस्तो जो बाइक model नमबर E90 engine के साथ आय थी वो एक open frame यानि खुले frame के साथ आय थी पर कुछ समय बाद जो बाइक model नमबर E95 वाले engine के साथ आय थी उस पर एक loop type का frame था यानि gold type का frame था जिस पर नीचे motor लगाए गई थी नमबर 1 दोस्तो जिस बाइक का आप और मैं दोनों बेसबरी से इंतजार कर रहे थे उस बाइक के बारे मैं अब आपको बताने जा रहा हूँ दोस्तो अब जो बाइक आपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये दुनिया के सबसे महगी बाइकों में पहले नमबर बे आती है दोस्तो इस बाइक की जो फ्रंट सस्पेंशन यानि जो आगे के सस्पेंशन है वो टाइटैनियम और अलुमेनियम Мेचल से बने हुआ और कारवन फाइवर के बिट्स से भी बने हुआ और दोस्तो ये बाइक एक American company जिसका नाम Naiman Marcus Group है उसके द्वारा बनाए गई है और इस company का headquarter है Dallas, Texas, USA में दोस्तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलना और comment box में जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी और आपकी इनमेज सबसे फेवरेट बाइक कौन से है वसे मैं बता दू मेरे तो सबसे फेवरेट बाइक यही है नाiman Marcus Limited Edition fighter और दोस्तो ऐसे ही और मज़ेदार और थ्रिलिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलना तब तक के लिए बाइब